हेलो फ्रेंड्स, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि स्टॉक मार्केट एक ऐसी जगह है जहां पर Shares और बॉन्ड जैसी Securities को बेचा और ख़रीदा जाता है। यानी शेयर होल्डर्स जिनके पास Shares होता है वो अपने Shares को स्टॉक मार्केट के थ्रू नए इन्वेस्टर्स को बेच सकते हैं और नए इन्वेस्टर्स स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू Shares को खरीद भी सकते हैं। कुछ समय पहले तक क्या होता था कि Shares अगर आप खरीदते थे तो आपको Shares एक पेपर डॉक्यूमेंट की फॉर्म में एलोकेट किए जाते थे और अगर आपको Shares बेचना होता था तो आपको ये डॉक्यूमेंट स्टॉक एक्सचेंज में रिटर्न करना होता था। बट अब इस प्रोसेस को पूरी तरह से कंप्यूटराइज कर दिया गया है। कंप्यूटर सिस्टम की मदद से Shares की ओनरशिप को इलेक्ट्रॉनिकली रिकॉर्ड किया जाता है और इसीलिए अब Shares की ट्रेडिंग पेपरलेस फॉर्म में होती है। और ये जो पूरा का पूरा सेटअप है जहां पर Shares की ओनरशिप इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में रिकॉर्ड की जाती है, इसे कहा जाता है Depository और कई बार हम इसे Securities Depository भी कहते हैं। और ये बात आपको पता होनी चाहिए कि जब भी हम किसी फिजिकल और मटेरियल चीज़ को डिजिटलाइज करते हैं तो इस प्रोसेस को कहा जाता है Dematerialisation. Shares को डीमैटरियलाइज करने के कई सारे बेनिफिट्स होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अब किसी भी तरह के लॉस ऑफ शेयर सर्टिफिकेट्स या फिर फ्रॉड से बचा जा सकता है। इसी के साथ साथ बायर्स और सेलर्स के बीच में Shares का जो सेटलमेंट है वो ज़्यादा इफेक्टिवली और जल्दी किया जा सकता है। और साथ ही साथ पेपरलेस ट्रांजैक्शन होने की वजह से एडमिनिस्ट्रेटिव कॉस्ट में भी काफ़ी ज़्यादा रिडक्शन देखने को मिल सकता है। अब अगर बात की जाए Securities डिपॉजिटरीज की, तो हमारे देश में केवल दो Securities डिपॉजिटरीज हैं। पहली है NSDL और दूसरी है CDSL। NSDL यानी नेशनल Securities डिपॉजिटरीज लिमिटेड और CDSL यानी सेंट्रल Depository सर्विसेज लिमिटेड। इन्हें सेबी द्वारा रेगुलेट किया जाता है और इन्हें 1996 में डिपॉजिटरीज एक्ट 1996 द्वारा सेटअप किया गया था। अब अगर बात की जाए वॉल्यूम ऑफ Securities की, तो NSDL जो है वो हमारे देश में 80% Securities को होल्ड करता है और बाकी की जो 20% Securities की जो ट्रांजैक्शंस हैं उन्हें होल्ड किया जाता है CDSL में। इसका मतलब ये हुआ कि NSDL जो है वो हमारे देश की लार्जेस्ट Securities Depository है और NSDL के केस में जो सेटलमेंट साइकिल है वो है T plus two days. Settlement cycle का मतलब ये होता है कि सेलर के अकाउंट से Shares को निकालकर बायर्स के अकाउंट में डालने का जो काम है उसको करने में Securities Depository को दो दिन का समय लगता है, जबकि CDSL के केस में सेटलमेंट साइकिल है T plus one days. यहाँ पर ये जो T है ये रिप्रेजेंट करता है ट्रांजैक्शन डेट को और T plus one का मतलब हुआ transaction date plus one more day. तो अब तक के इस डिस्कशन में हमने स्टॉक एक्सचेंज और Securities डिपॉजिटरीज के फंक्शन को अलग-अलग समझा। चलिए अब देखते हैं कि स्टॉक एक्सचेंज और Securities डिपॉजिटरीज किस तरह मिलकर काम करते हैं। बट इससे पहले एक बात बताइए, क्या आपने Zerodha का नाम सुना है?
Zerodha बेसिकली एक स्टॉक Brokerage Firm है जो कि हमारे और स्टॉक मार्केट के बीच में एक मीडिएटर का काम करती है। और जब भी हम लोग को Shares को बेचना या फिर खरीदना होता है तो हम लोग Zerodha या फिर किसी दूसरी Brokerage Firm के थ्रू ऐसा कर सकते हैं। इस तरह की ब्रोकरेज फर्म्स के लिए जो टर्म यूज़ की जाती है वो है Depository पार्टिसिपेंट्स। और किसी भी बैंक या फिर Brokerage Firm को Depository participant बनने के लिए अपने आप को स्टॉक मार्केट और Securities Depository के साथ रजिस्टर कराना होता है। और एज एन इंडिविजुअल अगर आप इंडिया में Securities को बेचना या फिर ख़रीदना चाहते हैं तो आपको किसी ना किसी Depository participant के साथ अपने आप को रजिस्टर कराना होगा और ये Depository participant आपके लिए एक अकाउंट ओपन करेंगे और इसी DEMAT Account के थ्रू आप इंडिया में Shares और बॉन्ड्स को इलेक्ट्रॉनिकली खरीद या फिर बेच सकते हैं। तो ये तो बात हुई इंडिया में Securities को खरीदने और बेचने से रिलेटेड। लेकिन सोच के देखिए कि अगर आप किसी ऐसी कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं जो कि किसी दूसरे देश की कंपनी है और वो इंडिया में लिस्टेड ही नहीं है, ये कंपनी लिस्टेड है अपने देश के स्टॉक एक्सचेंज में, तो ऐसे में आप इस कंपनी के Shares कैसे खरीद सकते हैं? क्योंकि इस कंपनी के Shares तो इसके देश के स्टॉक एक्सचेंज में ही खरीदे जा सकते हैं। बट इसका एक तरीका है। तरीका ये है कि हम अपने स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू इस कंपनी के स्टॉक एक्सचेंज में ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं और इस तरह हम लोग इस कंपनी के Shares को परचेज कर सकते हैं। इस प्रोसेस में क्या होगा कि हम अपना पैसा अपने स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू इस कंट्री के स्टॉक एक्सचेंज में भेज सकते हैं और अल्टीमेटली ये पैसा उस कंपनी तक पहुंच जाएगा और उस कंपनी के जो Shares हैं वो हमारी कंट्री के स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू होते हुए हमारी कंट्री की सेंट्रल Securities Depository के पास आ जाएंगे। इसके बाद हमारी कंट्री की जो सेंट्रल Securities Depository है वो हमें डायरेक्टली Shares इशू नहीं करेगी, बल्कि वो इस शेयर के करस्पॉन्डिंग एक रिसिप्ट इशू करेगी। इस रिसिप्ट को कहा जाता है Indian Depository Receipt यानी IDR। तो आपने देखा कि Indian Depository Receipt के थ्रू आप किसी दूसरे देश की कंपनी में इन्वेस्ट कर सकते हैं। बट ऑब्जर्व कीजिए कि हम इस प्रोसेस में हमारे देश का पैसा हमारे देश से बाहर भेजते हैं। तो कमेंट करके आप बता सकते हैं कि क्या IDR हमारे देश के लिए अच्छा है या फिर नहीं, और साथ में इसका रीज़न भी बताइएगा। चलिए अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट के बारे में बात करते हैं। देखिए, अब तक हम लोगों ने ये समझा कि अगर आपके पास पैसा है और आप किसी दूसरे देश की कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप ऐसा कर सकते हैं हमारे देश के स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू। हमारे देश का एक्सचेंज दूसरी कंट्री के स्टॉक एक्सचेंज में रिक्वेस्ट प्लेस करता है और इस तरह हम अपना पैसा बाहर के देश की कंपनीज में इन्वेस्ट कर सकते हैं और इन कंपनीज के Shares इंडिया में ला सकते हैं। लेकिन ये Shares हमारे देश की Securities डिपॉजिटरीज के पास रहते हैं।
Securities Depository इन Shares के बदले Depository Receipt इशू करती हैं और हमारे पास अल्टीमेटली Depository Receipt आ जाती है। हालांकि जो भी बेनिफिट्स एक कंपनी में इन्वेस्ट करके उन Shares द्वारा होता है, वही सारे बेनिफिट्स हमें मिलते हैं Depository रिसिप्ट्स के द्वारा भी। तो अगर आपसे पूछा जाए कि Depository रिसिप्ट्स क्या होती हैं, तो Depository रिसिप्ट्स ऐसे फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जो कि इन्वेस्टर्स को अलाउ करते हैं कि वो डोमेस्टिक एक्सचेंज के थ्रू फॉरेन कंपनीज के Shares खरीद पाएँ। बट इन्वेस्टर्स की लोकेशन और कंपनी की लोकेशन के बेस पर Depository रिसिप्ट्स को तीन पार्ट्स में कैटेगराइज किया गया है। तो सबसे पहले वो केस देखते हैं जो एग्जांपल हमने अभी थोड़ी देर पहले कवर किया। अगर इन्वेस्टर इंडिया से है और वो किसी भी देश की किसी भी कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहता है जो कि इंडिया में लिस्टेड नहीं है, तो ऐसे में जो Depository Receipt इशू की जाएंगी उसे कहा जाता है IDR, यानी Indian Depository Receipt. और इस ट्रांजैक्शन में जिस करेंसी का इस्तेमाल होता है वो है आईएनआर। यानी अगर आप इंडिया में रहकर बाहर की किसी कंट्री में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको पेमेंट करनी होगी इंडियन रुपीज़ में। अब एक दूसरा केस देखते हैं। अगर इन्वेस्टर यूएसए का है और वो यूएसए के बाहर किसी दूसरे देश की कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहता है, तो ऐसे में यूएसए की Securities Depository जो रिसिप्ट इशू करेगी उसे कहा जाएगा ADR, यानी American Depository Receipt. और इस केस में जो ट्रांजैक्शन होता है वो यूएस डॉलर्स में होता है। इसके अलावा एक पॉसिबिलिटी और भी है। अगर आप किसी भी देश के नागरिक रहें और आप किसी भी दूसरे देश की कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपके देश में जो सेंट्रल सिक्योरिटी Depository है वो आपको जो Depository Receipt इशू करेगी उसे कहा जाएगा GDR, यानी Global Depository Receipt. इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप इंडिया में हैं और इंडिया में रहते हुए आप किसी दूसरे देश की कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपके पास दो पॉसिबिलिटीज़ हैं। आप IDR और GDR के थ्रू ये इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। सिमिलरली यूएसए के इन्वेस्टर्स के पास भी दोनों ऑप्शंस हैं। वो अगर किसी दूसरे देश की कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो वो ये काम ADR के थ्रू भी कर सकते हैं और GDR के थ्रू भी। बट अगर वो GDR के थ्रू इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो इस ट्रांजैक्शन में जो करेंसी यूज़ की जाएगी वो अमेरिकन डॉलर्स भी हो सकती है और इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसे ऑप्शंस हैं जिन करेंसीज में आप ये ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोगों ने समझा कि डिपॉजिटरीज क्या होती हैं, NSDL और CDSL के बीच के डिफरेंस को हम लोगों ने समझा और साथ ही साथ IDR, ADR और GDR को भी समझा। इंडिया की हिस्ट्री, इंडियन पॉलिटी और Indian Economy को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.